नमस्कार आदाग वेलकम टू अपना रिजल्ट दोस्तो एक स्टेट उन्वरसिटी ने एमफिल एडमिशन 2020 के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है इसके बारे में मैं आपको पूरी जान करी दूँगा लेकिन उससे पहले मेरी आपसे गुजारेश है कि अगर अभी तक आप कश्मीर की मशूर बाबा गुलाम शा बादशा उन्वरसिटी ने जारी किया है कश्मीर के राज़ोरी में इस इन्वरसिटी ने कई सब्जेक्ट्स में एमफिल 2020 के लिए आविदन मांगे हैं अगर आप धरती के स्वर्ग में रहकर एमफिल करना चाहते हैं तो ये आपके लिए सुनहरा मौका है सबसे पहले एलिजिबिलिटी की बात करें तो उन्वरसिटी ने नोटिफिकेशन में बताया है कि आपके पास बाबा गुलाम बादशा उन्वरसिटी या UGC द्वारा मानेता प्राप्त किसी उन्वरसिटी से सम्मंदित बशे में 55 प्रतिशत अंको होने चाहिए यहाँ एंफिल में एडमिशन लेने के लिए आपको एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई करना होगा टेस्ट का एयोजन इन्वरसिटी केंपस के साथ साथ बेविन सेंटर्स पर किया जाएगा इसके साथ ही ऐसे कंडिरेट्स जिन्होंने UGC NET, JRF, UGC CSIR NET, JRF IEC, AR, JRF, SLATE या GATE की परिक्षा पास की है तो उन्हें एंट्रेंस एक्जाम नहीं देना होगा उन्हें सीधे प्रिजेंटेशन और इंटर्व्यू के लिए बुलाया जाएगा अगर आप एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको प्रिजेंटेशन और इंटर्व्यू के लिए बुलाया जाएगा टेश्ट के साथ प्रिजेंटेशन और इंटर्व्यू में भी क्वालिफाई करने वाले कंडियेट्स की final merit बनाए जाएगी अगर आपका नाम merit में आ जाता है तो आपको admission मिल जाएगा अगर subjects की बात की जाए तो यहाँ Amphil के लिए Arabic, English, Botany, Biotechnology, Mathematics और Applied Mathematics के साथ Management Studies में seat उपलब्ध हैं इसके साथ ही Computer Science, Economics, Information Technology, Urdu, Education और Hospitality Tourism subject में seat available हैं लेकिन यहाँ Amphil के लिए भी University ने अभी seat'ों की संख्या गोशित नहीं की है अगर application fees की बात की जाए तो University ने सभी कैटेगरी के लिए 1000 रुपे के fees रखी है यहाँ University ने General, OBC, Non-Crimalier, SC, ST या Special Candidates को fees में कोई छूट नहीं दी है सभी को 1000 रुपे की fees चुकानी होगी यह अच्छा हैं तो online भी जमा कर सकते हैं अगर आप offline form जमा करना चाहते हैं तो आपको form download करना होगा और form को भर कर अपना recent passport size photo लगाना होगा इसके साथ ही 1000 रुपे का demand draft भी attach करना होगा यह demand draft रजिस्टरार BGSB University राजोरी के पक्षमे दे होगा और इसे Office of the Deputy Registrar Academic Affairs BGSB University राजोरी के पते पर सेंट करना होगा form का link में description box में दे रहा हूँ आप चाहें तो download कर सकते हैं वहीं आपके पास online form जमा करने का भी बिकल्प मौझूद है इसके लिए आपको online registration करना होगा और मांगी गई सूचनाओं को बड़े ही ध्यान से भरना होगा इसके बाद आपको 1000 रुपे के फीज अपने debit card, credit card या internet banking से चुकानी होगी online registration का link भी मैं description box में दे रहा हूँ आप link पर किलिक कर अपना form जमा कर सकते हैं मेरी एक बार आपको फिर सला है कि आप अपना form online mode में ही submit करें अगर important dates पर नजर डालें तो university ने offline और online form जमा करने की last date 15 February 2020 रखी है यानि आप 15 February 2020 तक अपना form offline या online submit कर सकते हैं अगर आप किसी बज़े से अपना form 15 February 2020 तक जमान नहीं कर पाते हैं तो आपको घबराने की कोई जरूत नहीं है 200 रुपए लेट फिस के साथ अब 20 February 2020 तक अपना form जमा कर सकते हैं जानकारी आपको कैसी लगी आप comment box में जरूर बताएं आपसे गुजारेश है कि वीडियो को like करिए, share करिए और channel subscribe जरूर करिए साथ ही बगल वाली घंटी भी टेंट ना दीजे ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले नमस्कार आदाब